नमस्कार आप देख रहे हैं दबंदे भारत का खास कारक्रब मेरा भारत सौन्चरया सौन्चरया में आज हम आपको आगरा के अजूबे ताज महिल के बारे में कुछ रोचक तथे बताएंगे आप सभी जानते होंगे कि हर साल पर्टकों को आगरा में आयवजुत होने वाले ताज फेस्टिवल का बेसबरी से इंतजार रहता है इस साल इस फेस्टिवल की शुरुआत 20 मार्श से होने वाली है ताज फेस्टिबल के दुरान दुनिया भर के कई देशों से पर्टक यहां पहुंसते हैं पर्टक ताज महल की एक जलक पाने के लिए यहां पहुंसते तो हैं इससे जुड़ी हर उस टीच को देखना चाहते हैं जिसे उन्होंने सिर्फ तस्वीरों में देखा है यहां पर आने वाले पर्टक इस साथवे अजूवे के बारे में हर वो बात जानना चाहते हैं जो उन्हें नहीं पता है उन्हीं में से एक किस्सा ये भी है कि क्या शाहजा ने इसे तयार करने वाले मज़दूरों के हाथ कटवा दिये थे ताकि ऐसा नायाव अजूवे को दोबारा कोई और ना बना सके इतिहास में शाहजा का नाम कई महिलाओं के साथ जोड़ा गया इतिहासिक तत्यों के मताबिक ऐसा कहा जाता है वो सबसे अधिक प्यार मुम्ताज महल से ही करते थे कुछ रपोर्ट्स कहती हैं कि जब तक उनकी बेगम मुम्ताज जीवित थी तब तक शाहजा पूरी तरह से उनके प्रेम में समर पे थे यहां तक कि उनकी कई दूसरी पत्रियों की उनकी निजी जीवन में कम दखल हुआ करती थी शाहजा के दर्बारी और इत्हासकार इनायत खाने अपनी किताब में इस बात का जिक्र भी किया है कि शाहजा मुम्ताज के बगएर एक पल नहीं रह सकते थे ताज महल बनवाने के पीछे वो सपना था जिसे मुम्ताज ने देखा था शाहजा के गद्धी समाले के चार साल के अंदर ही मुम्ताज महल का निदन हो गया निदन से पहले कुछ अंतिम शड़ों में मुम्ताज ने शाहजा से कहा था कि उन्होंने सपने में एक ऐसा सुंदर महल और बाग देखा है उस जैसा पूरी दुनिया में कहीं नहीं मेरी आप से बस एक गुजारिस है कि आप मेरी याद में ऐसा ही एक मकबरा बन वाए इसके बाद ही शाजा ने मुम्ताज की च्छा को पूरा करने के लिए ताज महल का निर्मान कराया अब सवाल ये है कि क्या ताज महल बनाने वाले मजदूरों के हाथ कार दिये गए थे एक रिपोर्ट कहती है कि ताज महल के गाइड इस गिस्से को बड़े चाओ से सुनाते है प्रिटिकों के बीच ये बात हमेशा ही चर्चा का बिशे बनी रहती है क्योंकि दुनिया के इस अजूबे को देखने के बाद ये बात कहीं न कहीं सच भी लगती है लेकिन ये बात महज एक कोरी कलपना है आज तक इत्यास में इसी किसी भी घटना के कोई सबूत नहीं मिले और नहीं इत्यास कारों ने कभी किसी डॉकुमेंट में इसका जिक्र किया है प्यार की इस निशानी ताहजमहल को बनाने में शहजा ने कोई कसर नहीं छोड़ी इसे तयार करने के लिए कारीगरों की एक लंबी चोणी टीम तयार थी इसका निर्मार करीब 1631 एज़वी में शुरू किया गया था और इसको बनने में करीब 22 साल लगे अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार कर दो एक कीजिए और हमारे कीजिए तोु भी येजिए येश Sedia कर दो aurUS